हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एपिसोड 984 की। तो आइए फिर शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत होती है उरोची से, जहां पर उरोची लड़कियों के साथ खेल रहा होता है, लड़कियां उसके साथ खेल रही होती हैं, उसे बहुत ज्यादा मजा आ रहा होता है। और इसके बाद जो लड़कियां होती हैं वो उरोची से बोलती हैं, सर हमारे साथ ड्रिंक करिए, सर हमारे साथ ड्रिंक करिए। तो यहां पर उरोची बोलता है, बिल्कुल पियेंगे, मुझे पिलाओ, तुम लोग मुझे पिला रही हो जिस वजह से इसका टेस्ट बहुत ही ज्यादा बढ़ गया है। इसके बाद हमें बताया जाता है कि आखिरकार उरोची इतना ज्यादा खुश कैसे है। आकाज़ाया के मेंबर्स ने जो प्लान बनाया होता है वो पूरा प्लान उरोची को पता होता है और उसे काउंटर करने के लिए वो ब्रिज जो कि कुरी और उडोन को जोड़ता है उसे तबाह करवा देता है, जो रिंगो और हाकुमाई को जोड़ता है वो उसे भी तबाह करवा देता है। इसके बाद जो इताची पोर्ट होता है कुरी में वो उसे भी तबाह करवा देता है। और अब उसे पता होता है कि जो आकाज़ाया के मेंबर्स हैं वो पानी में मिलेंगे, तो यहां पर जो काइडो के सोल्जर्स होते हैं वो उन्हें बता देता है कि तुम लोग जाओ, तुम्हें पानी में आकाज़ाया के मेंबर्स मिलेंगे, जाके उन्हें जान से मार दो। तो यहां पर इस तरीके से उसने पूरे प्लान को बर्बाद कर दिया होता है, ऐसा उसे लग रहा होता है। इसके बाद हमें ओनिगाशिमा दिखाया जाता है, जहां पर सारे लोगों ने अपने कपड़े एकदम एनिमी के कपड़ों की तरह कर लिए होते हैं। और फिर हमें दिखाया जाता है किनेमोन जो कि अपने लॉर्ड को याद करता है और इसके बाद ये लोग आगे बढ़ जाते हैं। जो ईस्टर्न साइड होती है उसे लीड कर रहा होता है किनेमोन और जो साउदर्न साइड होती है उसे लीड कर रहा होता है देंजीरो। और टोटल मिला के ये लोग होते हैं 5000 से ज्यादा योद्धा। इसके बाद लॉ अंडरग्राउंड जा रहा होता है और इनका बहुत ही सिंपल सा एक प्लान है कि जैसे ये लोग ओनिगाशिमा के पीछे पहुंचेंगे लॉ अपना काम करना उसके बाद शुरू कर देगा। और फिर हमें दिखाया जाता है लूफी जो कि अपने क्रू से बोलता है कि अब हमें भी आगे बढ़ना चाहिए। तभी यहां पर फ्रैंकी बोलता है, रुक जाओ लूफी, मेरे पास कुछ खिलौने हैं जो कि हमें इस्तेमाल करने चाहिए। और फिर हमें दिखाया जाता है किड जो कि अकेले ही आगे बढ़ रहा होता है। तो यहां पर लूफी उसे रोकता है और बोलता है, किड तुम कहां जा रहे हो अकेले अकेले? तो यहां पर किड बोलता है, जो मैं करना चाहता हूं वो मैं करूंगा। तो यहां पर लूफी बोलता है, देखो ऐसा है कि अपनी मन की मत करो, तुम्हें नहीं पता है किनेमोन और बाकी सबने कितने बुरे दिन देखे हैं, तो उनका प्लान बर्बाद मत करो। तो यहां पर किड लूफी से बोलता है कि देखो ऐसा है कि मैंने तुम लोगों से हाथ नहीं मिलाया है, मैं यहां पर काइडो का सर लेने के लिए आया हूं और मैं उसे लेके रहूंगा। और फिर वो आगे बढ़ जाता है। तो यहां पर लूफी जिम्बे से बोलता है कि मैं उसे रोकने के लिए आगे जा रहा हूं। और फिर मैदान में आता है जोरो जो बोलता है कि अगर लूफी वहां पर गया तो ये पूरा प्लान बर्बाद कर देगा, मैं उसे रोकने के लिए जा रहा हूं। और इस तरीके से लूफी और जोरो वहां से निकल जाते हैं। इसके बाद हमें कीकू दिखाई जाती है जो कि थोड़ी सी चिंता में होती है। कवामात्सु उसके पास आता है और बोलता है क्या बात है। तो यहां पर कीकू बोलती है कि मुझे लूफी की चिंता हो रही है, अगर लॉ की प्रेडिक्शन बिल्कुल सही है तो वो एकदम काइडो के कासल की तरफ जा रहे हैं और उनका हमारे ऊपर कर्ज है, लेकिन हम उन्हें एकदम चारे की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं और कहीं उन्हें कुछ हो गया तो। तभी लॉ बोलता है तुम घबराओ मत, जो बेवकूफ लोग होते हैं वो इतनी आसानी से नहीं मरते हैं। तो यहां पर कवामात्सु बोलता है कि तुम्हें अपने दोस्तों के ऊपर बहुत ही ज्यादा भरोसा है। इसके बाद हमें पार्टी की थोड़ी सी झलक दिखाई जाती है और फिर हमें दो गार्ड दिखाए जाते हैं जो कि पहरा दे रहे होते हैं और काफी ज्यादा निराश होते हैं क्योंकि ऊपर बढ़िया पार्टी चल रही होती है, लेकिन उन दोनों को पहरा देना पड़ रहा है। और फिर वहां पर आ जाता है कांजूरो जो कि इन दोनों को मसल देता है। कांजूरो ओरोची के पास जा रहा है, लेकिन सही मायने में उसे रास्ता नहीं पता है कि वो ओरोची के पास जाए कैसे, क्योंकि जो टनल है उसमें काफी सारे रास्ते हैं। और यहां पर जो मोमो होता है उसकी नजर पड़ जाती है एक छुरी के ऊपर। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है लूफी जो कि किड का पीछा कर रहा होता है, लेकिन अब लूफी पहुंच जाता है पार्टी के अंदर। फिर हमें जोरो दिखाया जाता है जो कि पार्टी के अंदर पहुंच जाता है और वो लूफी को ढूंढ रहा होता है। तभी एक सोल्जर उसके कंधे पर हाथ रखता है और बोलता है, हे तुम कहां जा रहे हो? तभी जोरो की कॉन्कर हाकी अवेकन हो जाती है, लेकिन वो सोल्जर बेहोश नहीं होता है और वो बोलता है, यार इतनी अच्छी पार्टी चल रही है लेकिन तुम इतने ज्यादा सीरियस क्यों हो? तो यहां पर जोरो बोलता है कि मैं किसी को ढूंढ रहा हूं। तो यहां पर जो सोल्जर होता है वो उसे ड्रिंक ऑफर करता है, लेकिन जोरो वहां से जा रहा होता है। तभी वो बोलता है, भाई हमारे पास इतना ज्यादा जाम है कि ओके बोरे टाउन और इबीसू टाउन के लोग ये कभी नहीं पी पाएंगे। जोरो बोलता है ओके बोरे टाउन। और इसके बाद हमें नामी दिखाई जाती है जो कि फ्रैंकी से बोलती है, फ्रैंकी जल्दी करो, हमें भी यहां से निकलना है। फ्रैंकी बोलता है बस हो गया। और फिर वो अपनी बाइक बाहर निकालता है जिसे वो बुलाता है ब्लैक राइनो, और भाई देखने में बहुत ही कमाल की लगती है। इसके बाद मैदान में आता है ब्राचियो टैंक जिसका कमांडर है चॉपर और उसका स्नाइपर है ऊसो। भाई इन दोनों को देखकर मजा आ जाता है। इसके बाद जो फ्रैंकी होता है वो बोलता है कि लूफी कहां पर है? तो यहां पर जिम्बे सबको बताता है कि किड अंदर जा रहा था तो लूफी उसे रोकने के लिए उसके पीछे गया है। तो यहां पर सांजी बोलता है हो गया काम। जिम्बे बोलता है घबराओ मत, जोरो लूफी के पीछे गया है। सांजी बोलता है बस हो गया काम। और इसके बाद वहां से निकलने की बारी होती है तो यहां पर नामी, कैरेट, शिनोबू ब्राचियो टैंक में बैठ जाते हैं और उसके ऊपर सांजी बैठ जाता है। इधर जो फ्रैंकी होता है वो निको रोबिन से पूछता है क्या तुम मेरे साथ चलोगी? तो निको रोबिन उसके साथ चलने के लिए तैयार हो जाती है, लेकिन यहां पर ब्रुक उसके पीछे जाके बैठ जाता है। जिसके बाद फ्रैंकी और चॉपर लोग वहां से निकल जाते हैं। फ्रैंकी बोलता है कि हम लोग ओनिगाशिमा के पीछे मिलेंगे और फिर हम लोग एक दूसरे को मर्ज कर लेंगे। ये सुनकर चॉपर काफी ज्यादा खुश होता है और ये लोग फिर वहां से निकल जाते हैं। और अब हमें दिखाए जाते हैं निको रोबिन और जिम्बे जो कि पैदल जा रहे होते हैं। और यहां पर जिम्बे बोलता है कि ये मेरी पहली फाइट है, मैं अपना हंड्रेड परसेंट देना चाहता हूं। यहां पर जितने भी लोग थे वो सारे एक्साइटेड थे, लेकिन किसी ना किसी को तो शांत रहना पड़ेगा। तो यहां पर निको रोबिन बोलती है वाओ तुम इतने मेच्योर हो, ये देखकर मुझे अच्छा लगा। और फिर ये दोनों आगे बढ़ रहे होते हैं और इनके पीछे खड़ा होता है काइडो का बेटा।
इसके बाद हमें तोबी रोपो दिखाए जाते हैं, जहां पर जो उल्टी होती है वो अपने भाई से बोल रही होती है, पेपे चलो मुझे एक अच्छी सी स्टोरी सुनाओ। तो यहां पर उसका भाई बोलता है कि मेरे पास कोई भी स्टोरी ऐसी नहीं है जो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग हो और तुम्हें सुनने में मजा आए। तो बोलती है ठीक है अच्छा मुझे स्टोरी मत सुनाओ, एक काम करो मुझे शांत करो। तो यहां पर वो उसे शांत भी नहीं कर रहा होता है, तो अब उसकी बहन को गुस्सा आ रहा होता है और वो उसे मसलने लगती है और बोलती है कि प्लीज मुझे शांत करो, प्लीज मुझे शांत करो। तो यहां पर हुजू बोलता है यार उल्टी तुम शांत हो जाओ, तुम दोनों क्या कर रहे हो। तभी यहां पर उल्टी बोलती है कि तुम मेरे भाई से ऐसे बात नहीं कर सकते हो, तुम इसे चुप होने के लिए नहीं बोल सकते हो। तो यहां पर ब्लैक मारिया बोलती है कि उल्टी मेरे ख्याल से ये तुम्हारे भाई से कुछ नहीं कह रहा था, ये तुमसे बोल रहा था मेरे ख्याल से। और तभी वहां पर एक सोल्जर आता है जो कि उन्हें बताता है कि काइडो सर तुमसे मिलने के लिए तैयार हो गए हैं। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है जोरो, जहां पर काइडो के सोल्जर्स ने उसे घेर रखा होता है और बोलते हैं भाई तू पी, हमारे पास बहुत सारा जाम है और ये जाम इतनी अच्छी क्वालिटी का है कि जो आम लोग हैं उन्होंने कभी भी ऐसा जाम नहीं पिया होगा। और ये जाम हमारे पास इसलिए है क्योंकि काइडो और ओरोची बहुत ही ज्यादा ताकतवर हैं और जो इबिसू टाउन और ओकेबोरे टाउन के लोग हैं, अगर वैसी जिंदगी मुझे जीनी पड़ती तो यार मैं मरना पसंद करता। तो यहां पर जोरो बोलता है अच्छा तो तुम्हें जाम इतना ज्यादा पसंद है कि ओकेबोरे टाउन और इबिसू टाउन के लोग कैसे भी जिए तुम्हें उससे फर्क नहीं पड़ता है। और जोरो को तभी गुस्सा आता है और वो अपने जाम वाला मग पकड़ता है और उसके मुंह में ठूस देता है। फिर हमें लूफी दिखाया जाता है जो कि किड को ढूंढ रहा होता है। तो किड तो उसे नहीं मिलता है, लेकिन उसे कुछ काइडो के सोल्जर्स मिल जाते हैं जो कि उसे खाना ऑफर करते हैं। तो यहां पर लूफी देखता है कि वाओ यार खाना तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी लग रहा है, तो वो एक टंगड़ी उठा लेता है और जैसे ही वो खाना खाने वाला होता है, यहां पर जो काइडो के सोल्जर्स होते हैं वो उसे बोलते हैं भाई खाओ खाओ, ये सीधा फार्म हाउस से आया है। और जैसे ही ये सुनता है वो खाना नहीं खा पाता है, उसे ओतामा की याद आ जाती है कि कैसे वो बच्ची एक हेल वाली जिंदगी जी रही है और यहां पर ये लोग बढ़िया खाना खा रहे हैं। और तभी ये लोग क्या करते हैं, रेड बीन सूप को बर्बाद करने लगते हैं। यहां पर लोगों के लिए खाने के लिए खाना नहीं होता है, लेकिन ये लोग रेड बीन सूप बर्बाद कर रहे होते हैं, पूरा भगोना लूफी के ऊपर गिरा देते हैं। और अब आ जाता है लूफी को गुस्सा और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाता है। मिलता हूं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।